सब्सक्राइब कीजिए हमारे BigHaat India चैनल को और घंटी के आइकन को दबाकर सबसे पहले कृषि संबंधी वीडियो को देखें।
धान की फसल में खरपतवार तीन प्रकार के होते हैं, घास, मोथा और चौड़ी पत्ती वाले। घास प्रजाति के खरपतवार मोनोकॉट और ग्रामिनी परिवार के होते हैं। इनकी पहचान पतली, लंबी पत्तियों और गोल तनों से की जा सकती है। इसके अलावा मोथा प्रजाति के खरपतवारों की पहचान तिकोने तने द्वारा की जा सकती है। खरपतवार किसी भी स्थिति में पनप सकते हैं। खरपतवार अधिक मात्रा में बीज उत्पादन करते हैं। खरपतवार एक जीवन चक्र में करीब सत्तासी हजार सक्रिय बीज उत्पादन कर सकते हैं। खरपतवार के पौधे तीव्रता से खेत में स्थापित होते हैं। खेत में अंदर दबे हुए खरपतवार के बीज सात साल तक के लिए जीवित रह सकते हैं। खरपतवार के बीज खेत में धान की बिजाई या रोपाई के समय रहते हैं और धान के साथ या पहले ही खरपतवार के पौधों का अंकुरण हो जाता है। खरपतवार धूप एवं नमी के अलावा पोषक तत्वों को धान के पौधे तक जाने से रोकते हैं, जिसकी वजह से फसल का विकास रुक जाता है और उत्पादन की लागत बढ़ जाती है एवं उत्पादन की गुणवत्ता में कमी आती है। रोपित धान और सीधी बिजाई वाले धान में खरपतवार द्वारा 33% तक नुकसान का सामना करना पड़ सकता है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें BigHaat India चैनल को।